जैये शुप आईए हम सब अपने आखें बंद करें प्रभ को धन्यवाद दे सुन्दर समय के लिए सुन्दर प्रबंद के लिए धन्यवाद दीजिए समर्पित हो जाए पूर्ण रूप से समर्पित हो जाए अपने परिवार को समर्पित कीजिए अपने सुख दुख अवशकताएं सब कुछ को अपने चिंताएं प्रभु को चमन समर्पित कीजिए अपने पापों को प्रभु के चर्णों में समर्पित कीजिए अपने पापों के लिए प्रभु से ख्षमा मांगे दयालू प्रभू करुणा में प्रभू हमारी पुकार सुनेंगे हमें आशेशित करेंगे बोले हालेलुईया अपनों को तो इस दुनिया में सब प्यार करते हैं दुश्मन को भी प्यार करना मसीहा सिखाते हैं अपनों को तो इस दुनिया में सब प्यार करते हैं दुश्मन को भी प्यार करना मसीहा सिखाते हैं एक गाल पर कोई मारे जो चाटा दुसरा गाल भी देना ले जाए कोई एक मेल जबरन दो मेल तुम साथ जाना नों को तो अपना सब कुछ सब लोग देते हैं गैरों पर भी सब कुछ लुटाना मसीहा सिखाते हैं अपनों को तो इस दुनिया में सब प्यार करते हैं दुश्मन को भी प्यार करना मसीहा सिखाते हैं अपने सिजैसे वैसे ही अपने पडोसी को प्यार करना येसु मरा तेरे बापों के कारण यह विश्वास करो अपने सिजैसे वैसे ही अपने पडोसी को प्यार करना येसु मरा तेरे बापों के कारण यह विश्वास करो अपनों पर तो लोग यहां पर इतबार करते हैं फलाने खुदा पर विश्वास करना मसीहा सिखाते हैं अपनों को तो इस दुनिया में सब प्यार करते हैं दुश्मन को भी प्यार करना मसीहा सिखाते हैं मसीहा सिखाते हैं मसीहा सिखाते हैं हरल्या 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 सिखाते हैं मसीहास करना पर तो तेरे अरादना, तेरे सुती हो प्रभु तेरी रात ना हूँ, तेरी सुथी हो तेरी महिमा हूँ, halay या चौभी रावे शी जय वहां अलेलुया अलेलुया प्रभू मुझे अपने मार्ग का ग्यान दे मुझे अपने मार्ग का ग्यान दे मुझे अपने पत की शिक्षा प्रदान कर मुझे अपने सत्य के मार्ग पर ले चल मुझे शिक्षा देने की कृपा कर क्योंकि तो ही वह ईश्वर है जो मुक्ती प्रदान करता है मैं दिन भर तेरी प्रतिक्षा करता हूँ हालेलुया अपनी करुणा और सत्य प्रतिक्षा याद कर जो अनंत काल से बनी हुई है हालेलुया अपनी करता हूँ हर्ज यहर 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 यहर। धन्यवाद प्रभु धन्यवाद धन्यवाद हालुईया संत्मत्तिकासु समाचार अध्याए पाँच वचन संख्याए 38 से 48 तक तुम लोगों ने सुना है कि कहा गया है आँख के बदले आँख और दात के बदले दात परन्तु मैं तुम से कहता हूँ दुष्ट का सामना नहीं करो यदि कोई तुम्हारे दाहिने गाल पर थपड मारे तो दूसरा भी उसके सामने कर दो जो मकदमा लड़कर तुम्हारा कुर्टा लेना चाहता है उसे अपनी चादर भी ले लेने दो और यदि कोई तुम्हें आधा कोस बेगार में ले जाए तो उसके साथ कोस भर चले जाओ जो तुमसे मांगता है उसे दे दो और जो तुमसे उधार लेना चाहता है उससे मुह ना मोड़ो तुम लोगों ने सुना है कि कहा गया है कि अपने पडोसी से प्रेम करो और अपने बैरी से बैर परन्तु मैं तुमसे कहता हूँ अपने शत्रूँ से प्रेम करो और जो तुम पर अत्याचार करते हैं उनके लिए प्रार्थना करो इससे तुम अपने स्वर्गिक पिदा की सन्तान बन जाओगे क्योंकि वा भले और बुरे दोनों पर अपना सूर्य उगाता तथा द्धर्मी और अधर्मी दोनों पर पानी बरसाता है यदि तुम उनहीं से प्रेम करते हो जो तुम से प्रेम करते हैं तो पुरसकार का दावा कैसे कर सकते हो? क्या नाकेदार भी ऐसा नहीं करते? और यदि तुम अपने भाईयों को ही नमसकार करते हो, तो क्या बड़ा काम करते हो? क्या गैर यहुदी भी ऐसा नहीं करते? इसलिए तुम पून बनो जैसे तुम्हारा स्वर्गिक पिता पून है प्रभु की स्थूति हो प्रभु की महिमा हो प्रभु की आराधना हो हालेलुया येसु की स्थुती हो येसु की महिमा हो येसु की आराधना हो हालेलुया मेरे प्रिय भायों पहने प्रभु येसु हमें एक नई शिक्षा देते हैं जो शिक्षाएं पहले से दी गई थी, जो नियम पहले से बनाए गए थे उनको सुधारते हैं, उसमें कुछ और जोडते हैं और ईश्वर के इच्छा उसमें सनलग्न करते हैं और कहते हैं कि पूर्ण बनू प्रभु हमें पूर्ण बनाना चाहते हैं अभी हमने गाया ना, अपनों को तो इस दुनिया में सब प्यार करते हैं गैरों को भी प्यार करना मसीहा सिखाते हैं एक गाल पर कोई मारे जो चाटा, दूसरा गाल भी देना प्रभु ये शिक्षा देते हैं प्रभु की यह शिक्षा है अर्थात प्रभु हमें प्यार करना सिखाना चाहते हैं इश्वर की तरह प्यार करना हमें सिखाना चाहते हैं संसार की तरह नहीं दुनिया की तरह प्यार करना हमें नहीं सिखाते हैं प्रभु कहते हैं कि दुनिया के प्यार में कमी है संसार के प्यार में कमी है संसार भी प्यार करता है लेकिन कैसा प्यार करता है वो केवील उन्हीं को प्यार करता है जो उन्हें प्यार करते हैं इसमें कुछ कमी है, मैं क्या कहता हूं, तुम अपने बैरी को भी प्यार करो, उसके लिए प्रार्थ ना करो मेरे प्रियों वचन में प्रभु कहते हैं कि तुम लोगों ने सुना है कि कहा गया है आँख के बदले आँख और दात के बदले दात मतलब बदला चुकाओ किसका जो तुम पर अत्यचार करते हैं तुमको दुख देते हैं तुम्हारा नुकसान करते हैं तुम्हें प्रतारित करते हैं तुम्हें बरबाद करने की सोचते हैं और उस पर कदम बढ़ाते हैं प्रभु कहते हैं तुम लोग ऐसा ही सुना है ऐसा ही समाज करता है संसार ऐसा ही करता है लेकिन मैं क्या कहता हूँ कान खोल करके सुन लो प्रभु की एक महान शिक्षा बहुत बड़ी शिक्षा प्रभु कहते हैं कि दुष्ट का सामना नहीं करो दुष्ट का सामना बिलकुल मत करो दात के बदले दात आख के बदले आख नहीं उसका सामना ही मत करो बलकि कहते हैं यदि तुम्हारे दाहिने गाल पर थपड मारे कोई तो दूसरा भी उसके सामने कर दो ऐसा बनो ऐसा बनो नम्र बन जाओ प्रभु ने ये उदाहरण दिया है कि अगर इस प्रकार से तुम्हारे उपर कोई अत्याचार करता है तो तुम उस दूस्ट का सामना मत करो चलाकी से काम लो कहते हैं प्रभु कि तुम अगर कोई तुम्हारे गाल पर थपड मारता है तो दूसरा गाल भी उसके सामने कर दो लो भाई इस पर भी मार लो मतलब जगड़ा खतम करो गुस्सा थूको इसका मतलब ये है कुछ लोग कहते हैं कि फिर मारे तो क्या करेंगे उसके बाद भी मारे तो क्या करेंगे उसके बाद भी मारे तो क्या करेंगे प्रभु के कहने का मतलब क्या है प्रभू ये कहना चाहते हैं कि उस जगड़े को बंद करो कोई अगर तुम से कहता है कि तुम जगड़ा करो हमारे साथ और उसके लिए वो आपको प्रोचाहित करता है आपको गाली देता है, मार देता है तो हमें क्या करना चाहिए? उस आग को बुझाने का काम करना चाहिए नहीं भाई हम आपसे जगड़ा नहीं करना चाहते हैं जाने दिजे, जो हो गया भूल जाए, माफ कर दिजे, जाने दिजे, छोड़िए प्रभू ये कहना चाहते हैं ये समझाना चाहते हैं कहते हैं कि जो मुकदमा लड़कर तुम्हारा कुर्टा लेना चाहता है उसे अपनी चादर भी ले लेने दो जगड़ा मत करो जब आभी करवाई मत करो और यदि कोई तुम्हें आधा कोस बेगार में ले जाना चाहे तो उसके साथ कोस भर भी जाओ प्रभु कहते हैं जो तुमसे मांगता है उससे दे दो और जो तुमसे उधार लेना चाहता है उससे मुह नहीं मोड़ो ऐसा बनना है मुह नहीं मोड़ना है प्रभू हमें महान बनाना चाहते हैं प्रभू हमें अपने तरह बनाना चाहते हैं जैसा कि इश्वर है इश्वर हमारे साथ ऐसा ही करता है हम कितनी बार इश्वर के खिलाफ जाते हैं इश्वर के प्रती विद्रोह करते हैं, लेकिन वह हमें शमा करता है, हमें बरदास्ट करता है, नादान समझ करके, नादान समझ करके नजरणदाज करता है, अगर हमारे पापों का, हमारी बुराईयों का लेखा प्रभु लेने लगे, तो हम कहीं भी नहीं टिक पाएंगे, क प्रभु दया करता है, करुणा करता है, ऐसा ही प्रभु हमें बनाना चाहता है, क्यों बनाना चाहता है, क्योंकि प्रभु चाहता है कि हम उसके संतान बन जाएं, उसके पुत्र पुत्रियां बन जाएं मेरे प्रियों, ये प्रभु चाहता है हमें, हमें इतना महान बनाना च प्रभु कहते हैं, तुम लोगों ने सुना है कि कहा गया है अपने पडोसी से प्रेम करो और अपने बैरी से बैर, परन्तु मैं तुम से कहता हूँ, अपने शत्रों से प्रेम करो और जो तुम परत्याचार करते हैं, उनके लिए प्रार्थना करो ये प्रभु सिखाते हैं, आगे कहते हैं कि इससे तुम अपने स्वर्गिक पिता की संतान बन जाओगे इससे तुम अपने स्वर्गिक पिता की संतान बन जाओगे देखिए, प्रभु हमें अपने संतान बनाना चाहता है, हमें क्या करना चाहिए इतना बड़ा ओफर प्रभु दे रहा है हमें इतना महान ओफर हमें मिल रहा है और हम मुर्खता नहीं कर सकते वेवकूफी नहीं कर सकते इस ओफर को ठुकरा नहीं सकते उसके लिए करना होगा कहते हैं कि संसार की तरह नहीं करना है संसार क्या करता है कि वह कहता है कि अपने पडोसी को प्रेम करो अपने बैरी से बैर करो हाँ संसार की यही नीती है जो तुमको प्यार करता है जो पडोसी तुमको प्यार करता है उसको प्यार करो और जो तुमसे बैर करता है उसे बैर रखो यही संसार की रीती है संसार ऐसा करता है प्रभु कहते हैं परन्तु मैं तुमसे कहता हूँ अपने शत्रों से प्रेम कर और जो तुम परत्याचार करते हैं उनके लिए प्रार्थना कर इससे तुम अपने स्वर्गिक पिता की संतान बन जाओगे और प्रभु ने ये कर के दिखाया प्रभु ने ये कर के दिखाया, जिन्होंने उन पर अत्याचार किया उनको गालिया दी, उन पर थूका, थपण मारे, कीले ठोकी, कोडे मारे प्रभु ने क्या किया प्रभु ने क्या किया प्रभु ने कहा पिता इन्हें ख्षमा कर दे क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या कर रहे हैं क्या किया प्रभु ने प्रार्थना कि अपने बहरियों के लिए जो उन परत्य चार किये उनके लिए हमारे प्रभु ने प्रार्थ कि जब ये प्रभु शिक्षा दे रहे हैं उसमें प्रभु येसु क्रोसित नहीं हुए है बाद में वो दिखाते हैं कि देखो ऐसे करना है हमें ऐसे ही करना है संसार की तरह बिलकुल नहीं करना है मेरे प्रियों कहते हैं कि इससे तुम स्वर्गिक पिता की संतान बन जाओग कहते हैं क्योंकि ये क्यों ऐसा करना है क्यों ऐसे माफ करना है क्योंकि वह भले और बुरे दोनों पर अपना सूर्य उगाता है धर्मी और अधर्मी दोनों पर पानी बरसाता है ऐसा ही हमें करना है बैरी को भी प्यार करना है धर्मी अधर्मी को भी ही दोनों को भी प्यार करन जो पर पैसे कर रहते हैं कि यदि तुम उनीं करते हैं यहीं प्रफु कहते हैं कि यदि तुम उनीं से प्रेम करते हो जो तुम और यदि तुम अपने भाईों को ही नमस्कार करते हो तो क्या बड़ा काम करते हो क्या गईर यहुदी भी ऐसा नहीं करते इसलिए पूर्ण बनो जैसे तुम्हारा स्वर्गिक पिता पूर्ण है आईए हम प्रार्थना करें प्रभु को धन्यवाद दे इन सुन्दर वचनों के लिए दोनों हाथों को उठाएए प्रभु को धन्यवाद देजे प्रभु से प्रार्थना कीजे कि प्रभु हमें शक्ति दे बल दे ताकि हम इस बचन को अंगिकार कर सके हलल्यूए प्रभु देया कर करुणा कर तुम हमें अपनी संतान बनाना चाहता है अपनी तरह बनाना चाहता है, अपनी तरह महान बनाना चाहता है, ये शिक्षा हमारे जीवन में घहर कर जाए, ऐसी कृपा देंगे ऐसा सामर्ति दे, ऐसी शक्ति दे येसू, हाँ येसू, हम ऐसा बनेंगे, हम येशु तेरी अच्छा पूरी करेंगे हम ऐसे ही करेंगे हम ऐसे ही करेंगे चाहें जो भी हो जाए हम ऐसा करेंगे करुणा कर प्रभू हमारे अंदर की हर एक कमजोरी को दूर कर हमारे अंदर जो संसार रिकता है जो संसार की तरह व्यवहार करने का जो आदत हैं उस आदत से प्रभू हमें छुटका रादे हैं हमारे अंदर से वो गंदी आदत हैं, वो कमजोरियां, निकाल प्रभू हमें शक्तिशाली बना, अपनी तरह दयालू बना, करुणा में बना, प्रेमी बना अरादना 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 धन्यवाद तेरी आशिशों के लिए तेरी प्रेम के लिए तेरी आशिरवाद के लिए इस सुन्दर वचन के लिए इस सुन्दर कृपा के लिए जो तुने हमें दिया हाललुया हाललुया हामें अपनी संतान बनाने के लिए दन्यवाद जिस्जश, दन्यवाद पिता इस्ष्छ, दन्यवाद पावनात्म आदि हाललुया, हाललुया, हाललुया येसू, येसू